आदर निस्तरोतागन आज मैं इंडिपेंडेंडेंस डे पर आप सब के सामने एक स्पीज स्पीज कर रहे हूँ 15 अगस्त के पहाने वर्ष में एक बार उन सहीदों को याद क्या करते हैं जिनके लफू लुवान सरीर एम गोरपुन बलिदानों से आज हम भारत के नर नारी अपने को सुखियन उभो कर रहे हैं कैसा रहा होगा उनका वह जीवन जब रात अंधियारी थी बरफीली पहाडियां थी सीत लहर के छोंके थे दुरगं चढ़ाई और चप्पे चप्पे में सत्रु मोर्चे लगाए बैठा था लेकिन भूप प्यास नीद की परवा के बिना वोवीर सीर पर कफन बांधे उन विस्तरों का मूर ढूंड कर कुचलने के लिए मचल रहा था नस्क नस्क में लहर और भुजाएं फड़क रही थी ए भारत मा तेरे लाड लेवीर एक के बाद एक अपने को भारत मा के बलिवेदी पचड़ा रहे थे उधर उनके प्रिवाजन माता पिता बच्चे आस लगाए बैठे थे काफी दिन हो गए पत्तर आएगा वेतन आएगा जिसे पस्सों के लिए चारे का परभंद करना बेहन की शादी का इंतजाम करना लेकिन ओहो पत्तरिया वेतन की बजाए तिरंगे जंडे में लिप्टे बोक्स में बंद सपूत बेटे की लाश आती है पूरे गाउं में सननाटा चा जाता है जननी मा को अंतिम दर्शन देने के लिए कफन हटाया जाता है मा गोलियों के निशानों को देखती है तो सहम जाती है गोलियों के निशान सब के सब सीने में है पीट पर नहीं एए मेर वीर शपूत आज तुने मेरे आचल के दूद की लाज रखते हुए मा का रिंट चुका दिया सारा राष्ट्र तेरे बलीदान पनत मस्तक है इसी वीर की जवान पुत्री सर्विस के लिए इंटर्व्यू पर जाती है रिश्वत नैदे सकने के काणिय है कहकर लोटा दी जाती है कि यहां जगय नहीं है आकर मा के सामने आसों की जड़ी लगाती हुई कहती है मा आज मेरे पिताजी जिन्दा होते तो क्या मुझे ऐसे लोटना पड़ता यहाल इस देश का जिसने सारे राष्टर को जगय दी आज उसकी संतान के लिए जगय नहीं रिश्वत लेने वाल संकी कुर्बानी को जिसका भरी जवानी में पुत्र शदा सदा के लिए जुदा होता है तो दुख का अंदाजनी लगाया जा सकता आकों के सामने अंधेरा छा जाता है हिमाले से बड़े दुख का कहें तूट पड़ता है उसको भी सहें करता हुआ पिता गयता है धन्य है पेटे तेरे गोरोपन बलिदान पर आज देश हरा भरा खुशाल नजर आ रहा है इसके पीछे बलिदानों की बहुत लंबी सरंखला है टाइगर हिल की जीत का परशन आया अठारा बीस वर्ष के नोजवानों ने सहर शत्प अपने को मोत के मुँँ में जाने के लिए प्रस्तूत किया जब जब भी देश पर शंग गटाया देश के बहादूर नोजवानों ने उबलते हुए गरम गरम खून की आहुती दी मास को चिम्टियों सुन चुआया जीते जी अंगं को कटवाया लेकिन भारत मा का भाला निचेनी होने दिया इसी देश की आजादी के लिए महर्षी दयानन जी ने सत्रा बाद जहर खाया गुरू गोविन सिंग के छोटे-छोटे बच्चों को दिवारों में चिनवा दिया गया आज भी वहां की दिवारे अपनी कहानी अपने मुह से बता रही हैं लेकिन भारत मा के वीरों ने भारत मा का भाला निचेनी होने दिया इसी देश की आजादी के लिए भामा से जैसी दान वीरों ने अपना सरवश्य लूटाया परतेग देशवासी को अपनी देश से इसी तरह प्रेम करना चाहिए जंगल म एक व्रिक्स पर लगी आग को देख कर जाते हुए राहिगर ने कहा आग लगी इस व्रिक्स पर जल रहे डाल और पात अरे पक्सियों उड़ क्यों नहीं जाते जब पंक तुम्हारे शाथ पक्सियों ने जो उत्तर दिया वह हर शवदेश प्रेमे के लिए चंड करने युग पक्सियों ने उत्तर दिया फल खाए इस व्रिक्स के और गंदे की है पात धर्म हमारा यही है जले इस व्रिक्स के साथ अंत में मैं अपनी वाणी को विराम देते हुए अपने देश पर शहीद होने वाले सहीदों पर अपने सर्धा सुमनर पित करते हुए चंड अलपाज जये हिंद